आज हम बताएंगे मिट्टी के हंडी में दही कैसे जमाते हैं उसके लिए हमने ये दो लीटर दूद्ध गरम करने के लिए चड़ा दिया है दूद्ध को बीच बीच में ऐसे चलाते रहें जब तक इसमें उबाल ना आए इसमें मलाई ना बैठने दे इसमें उबाल आने दे और इसे बीच बीच में चलाते रहें दूद्ध में उबाल आ चुका है गैस को धीमियाज पे कर दिया है हमने धीमियाज पे इसे बीच बीच में हिलाते रहें पान से साथ मिनट इसे और भी उबालें हमने अमूल गोल्ड दूद लिया है गाड़ा बनेगा 5-7 में दूद में उबाला चुका है अब गैस को बंद कर दे अब इस दूद में इस तरह से डाल गोटनी मार दे थोड़ा ठंडा होने के बार ठंडा होने तक छोड़ दे इस तरह से दूद फेटने से इसके उपर मलाई नहीं जमेगी दही बहुत अच्छी जमेगी फिर इसे गुन्गुना होने दे दूद गुन्गुना हो चुका है अब इसे हम जमाएंगे जिस मट्टी के वरतन में जमाना हो उसमें ये एक चमज ताजा दही डाल दे दही ताजा ले इससे दही बहुत अच्छा जमेगा अब इसके उपर ये दूद इस तरह से डाले इसे धीरे धीरे डाले पुड़ों उच्छा से डाले धीरे धीरे इससे एक बार डाल घोटनी से भी अच्छी तरह घोट दे इसे ढख के एक साइड में रख दे इसे किसी गरम जगा पे रखेंगे तो अच्छा होगा 6-7 घंटे में ये सेट हो जाएगा अगर रात को आप जमाते हैं तो सुबा तक ये बिलकुल सेट हो जाएगा देखिए दही कितनी अच्छी जमी है बिलकुल टाई मट्टी के हंडी में दही जमाने से दही का टेस भी बहुत अच्छा होता है मिट्टी के हंडी में बनाएवी दही का स्वार बिलकुल अलग लगता है खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट होती है